Iran में करीब एक महीने से जारी हिजाब विरोधी आंदोलन की आग फैलती जा रही है। हिजाब विरोधी प्रदर्शन तीस शहरों में फैल चुका है। सरकार की तमाम कोशिशों के बावजूद विरोध प्रदर्शन नहीं थम रहे हैं। इस बीच ईरान के शिक्षा मंत्री का एक बेतुका बयान सामने आया है, जिसने आग में घी डालने का काम किया है। उनका कहना है कि हिजाब का विरोध करने वाली स्कूल और कॉलेज की छात्राओं की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है। ये सभी छात्राएं दिमागी रोग से ग्रसित हैं। इन छात्राओं को साइकेट्रिक हॉस्पिटल में भर्ती कराया जा रहा है, जिससे इन छात्रों में पनप रहे असामाजिक व्यवहार को दुरुस्त किया जा सके। ईरान के अलग अलग शहरों में हिजाब विरोधी प्रदर्शनों के दौरान अब तक करीब ढाई सौ से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। दो हज़ार से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने हाल में उन्नीस पन्नों की एक रिपोर्ट जारी की है। इसके मुताबिक सितंबर में प्रोटेस्ट में शामिल तेईस बच्चों की मौत हुई है। इन सभी की मौत ईरानी सुरक्षा बल की गोलियों से हुई। ईरान में हिजाब विरोधी प्रदर्शनों को कुचलने में पुलिस पस्त हो चुकी है। राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी की सरकार की विफलता को देखते हुए अब आंदोलन को कुचलने के लिए रेवोल्यूशनरी गार्ड्स को तैनात किया गया है। बता दें कि ईरान पुलिस ने तेरह सितंबर दो हज़ार बाईस को महसा अमीनी नाम की युवती को हिजाब नहीं पहनने के लिए गिरफ्तार किया था। तीन दिन बाद यानी सोलह सितंबर को उसकी मौत हो गई थी। ईरानी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमीनी गिरफ्तारी के कुछ घंटे बाद ही कोमा में चली गई थी। उसे अस्पताल ले जाया गया। रिपोर्ट्स में कहा गया कि अमीनी की मौत सिर पर चोट लगने से हुई। पुलिस ने दावा किया कि अमीनी की मौत हार्ट अटैक की वजह से हुई। बहरहाल ईरान में हिजाब को लेकर शुरू हुआ विवाद फिलहाल आगे भी थमता नहीं दिख रहा है। टाइम्स now Navbharat digital की रिपोर्ट।